Lebanese स्टाइल का chicken tikka बनाएँगे। ये लजीज chicken starter को हम बिना ओवन या तंदूर के बहुत ही आसानी से घर में बनाकर रेडी कर सकते हैं। तो रेसिपी बनाने के लिए हम लेंगे Boneless Chicken. मैंने यहाँ पर एक किलो Boneless Chicken ली हूँ। ये थाइस के पीसेज हैं और थोड़े बड़े बड़े साइज़ के ये पीसेज मैंने रखे हैं। chicken को मैरिनेट करने के लिए पहले हम इसमें डालेंगे एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। नमक अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें ऐड कर लेंगे। तो मैं डाल रही हूँ एक चम्मच नमक। एक नींबू का रस इसमें निचोड़ लेते हैं। अच्छी तरह से सारी चीज़ों को हमें मिक्स करना है। ये chicken का हो गया है पहला मैरिनेशन। इसे इसी तरह से हम छोड़ देते हैं करीब 10 मिनट के लिए। अब chicken के लिए मैरिनेट बनाना है। लेंगे हम दो बड़ा चम्मच भरकर गाढ़ा दही या दही का आप पानी निकाल कर ले लीजिए। तीन बड़े चम्मच मैं ले रही हूँ लहसुन क्रश किया हुआ। आपके पास पेस्ट है तो पेस्ट डाल लीजिए। हरी मिर्चों का पेस्ट डाल लेते हैं एक चम्मच। दो चम्मच लेंगे कुटी हुई काली मिर्च। एक चम्मच लेंगे Oregano, मैं पिज़्ज़ा Oregano ले रही हूँ। आधा चम्मच लेंगे दालचीनी का पाउडर। तीन बड़े चम्मच इसमें डाल देना है Olive Oil. Olive Oil की जगह पर आप कोई दूसरा तेल या घी भी डाल सकते हैं। थोड़े से बारीक चॉप किए हुए धनिया के पत्ते डालेंगे इसमें और इस मैरिनेट के हिसाब का थोड़ा सा नमक डाल लेते हैं। अच्छी तरह से सारी चीज़ों को मिक्स कर लेते हैं। तो ये दूसरा मैरिनेट रेडी है। ये मिक्सचर को हमें डाल देना है chicken के ऊपर। chicken को अच्छी तरह से अब सारे मसालों के साथ हम मिक्स कर लेते हैं। chicken पर सारे मसाले कोट हो जाए, इसके बाद हमें इसे मैरिनेट करना है आधे घंटे के लिए। तो इसे ढक देंगे या कोई क्लिंग रैप से इसे रैप कर लीजिए और फ्रिज में रख लीजिए आधे घंटे के लिए। chicken मैरिनेट हो रहा है, तब तक हम बना लेंगे एक cheesy white sauce Lebanese chicken के साथ सर्व करने वाला। तो पैन में डाल लेंगे दो बड़े चम्मच Olive Oil. Olive Oil की जगह आप बटर भी डाल सकते हैं। दो बड़े चम्मच इसमें बारीक चॉप किया हुआ लहसुन डालेंगे और लहसुन को आधे मिनट के लिए पका लेते हैं। हल्का सा ये नरम मुलायम हो जाए, इसके बाद हमें इसमें डालना है आधा कप इसमें डाल देंगे Fresh Cream या घर के दूध की मलाई को आप फेंट कर डाल लीजिए। एक चौथाई कप इसमें Mayonnaise डालते हैं। साथ ही इसमें डाल लेना है एक Cheese Slice या फिर आप चीज़ का क्यूब भी डाल सकते हैं। अब एकदम लो फ्लेम पर सारी चीज़ों को हमें मिक्स कर लेना है। नमक मैंने इसमें नहीं डाली हूँ क्योंकि चीज़ में नमक है। आप चाहें तो अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें थोड़ा नमक ऐड कर सकते हैं। ये सॉस काफ़ी गाढ़ा होता है, आप चाहें तो इसमें थोड़ा दूध ऐड करके इसे पतला कर सकते हैं।
आधा चम्मच अब इसमें डालना है कुटी हुई काली मिर्च और आधा चम्मच डालते हैं Oregano. फिर से सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे।
तो lebanese chicken के लिए वाइट सॉस बनकर रेडी हो गया है। एक सैलेड बनाते हैं जिसके लिए एक मीडियम साइज़ की प्याज मोटे पीसेस में काट कर लेंगे और एक स्लाइस में कटा हुआ खीरा ले लेते हैं। टमाटर है एक, इसे भी मोटे स्लाइसेस में काट कर लेते हैं।
इसमें डालेंगे एक चम्मच कुटी हुई काली मिर्च, आधा चम्मच डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्चों का पाउडर या आप पापरिका पाउडर डाल लीजिए।
सूखे अनारदाने का पाउडर है दो बड़े चम्मच, थोड़े से बारीक चॉप किए हुए धनिया के पत्ते डाल लेते हैं और एक नींबू का रस इसमें डाल लेंगे। नमक अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें ऐड करते हैं। अच्छी तरह से सारी चीज़ों को मिक्स कर लेना है। ये सैलड भी रेडी हो गया है lebanese chicken के साथ सर्व करने के लिए। अब chicken मैरिनेट हो चुका है, इसे हमें पका लेना है। तो पैन पर बिना तेल डाले ये सारे chicken को हम यहाँ पर रख लेते हैं। सारे chicken के पीसेस फैलाने के बाद इसे मीडियम टू लो फ्लेम पर हमें पकाना है ढक कर 10 मिनट के लिए। ढक्कन हटाने के बाद आप देख सकते हैं काफ़ी सारा chicken ने पानी रिलीज़ किया है। फ्लेम को अब हाई करना है और हाई फ्लेम पर हम chicken को पलट कर पका लेते हैं। अलट पलट करते हुए अब chicken का सारा पानी हम हाई फ्लेम पर सुखा लेंगे। chicken थाइस का बोनलेस है और हमने इसे आधे घंटे के लिए मैरिनेट भी किया है, तो chicken बहुत ही जल्दी पककर नरम मुलायम हो जाएगा। अब chicken को हमें फ्राई कर लेना है अलट पलट करते हुए। अच्छा सा chicken पर गोल्डन कलर आ जाए, इसके बाद हम फ्लेम को बंद कर देंगे और इसमें हमें दे देना है कोयले का धुआं ताकि अच्छा सा स्मोकी फ्लेवर भी आ जाए। तो जलते हुए कोयले पर थोड़ा सा तेल डालकर इसे ढक देंगे 10 मिनट के लिए। अब lebanese chicken सर्व करने के लिए हमने जो सैलड बनाया हुआ है इसे डिश पर फैला लेते हैं। ढक्कन हटा लेंगे। chicken में अच्छा सा स्मोकी फ्लेवर आ गया है। lebanese chicken रेडी है सर्व करने के लिए। एक एक करके ये lebanese chicken के पीसेस को रख लेते हैं सैलेड के ऊपर। वाइट सॉस जो बनाकर रखा हुआ है हमने, ये भी यहाँ पर डाल देंगे। बहुत ही टेस्टी अलग सा लेबनीज स्टाइल का chicken starter बनकर रेडी है। इसे आप सैलेड और वाइट सॉस के साथ सर्व कर लीजिए।